hey guys this is sìhver विस्पर्मा and welcome to cyberspority YouTube channel so guys आज एक normal सा problem जो relics में बहुत आते रहता है ठीक है बहुत सा dependency problem आते रहता है ठीक है मैंने issue क्या होता है कि जैसे है आप कोई package install कर रहे हो तो एक तरह का problem आ जाता है fix – fix broken installed package तो इस तरीके के problem को आप कैसे solve करते हैं बहुत easy है ठीक ना तो आज मैं आपको यह ही दिखाने वारा हूं इस वीडियो में ठीक है तो मैं चलो एक आपको दिखा देता हूं इसको मैं टेक्स्ट को बढ़ा कर लिया किसी package को install करते हैं ठीक है आपको इस तरीके को बारब्लम देने लगेगा ठीक है और जब तक आप इसको fix नहीं करोगे आप कोई भी package को install नहीं कर सकते हैं आपको कुछ नहीं करना है आप कोई भी package आप इसको try कर सकते हो ठीक नहीं मैं कोई भी package आप इसको try कर सकते हो यह और package का नाम मैं ले देता हूं चलो मैं यहां पर cmatrix नहीं ले लिए चलो cmatrix मेरे में होगा इस गारी देख सते हैं यह पर फिर से problem दे रहा है इसको कैसे solve कर सकते हैं तो देखो इस problem कहां से create हुआ यह problem create packet tracer से हुआ है जब मैं packet tracer install कर रहा था तो उसके वज़े से problem create हुआ है तो मैंने तो packet tracer install कर रहा थो उसके वज़े आप किसी भी package को install कर रहा होंगे तो आपका अगर ऐसा problem create हो जाता है तो आपको यहां पर display कर देगा आपको fix करने बुलेगा तो इसके लिए simple सा command है आपको कुछ नहीं करना sudo apt-get install-8 command चला देता है इसके बाद आप कुछ भी अगर install करना चाहते हों तो आप आसानी से install कर सकते हों मैं इसको complete होने के बाद मैं आपको दिखा देता हूं कि किस तरीके से मेरा problem fix हुआ या नहीं हुआ है ठीक है तो यह मेरा package जो है unpacking हो रहा है ठीक है तो जब यह install हो जाएगा तो मैं आपको दिखाऊंगा कि जो हमारा problem था apt-fix broken install का जिसको fix करने बोरा था हमाना scene वह fix हो चुका है ठीक है तो बहुत यह basics है बट क्या होता है कि जो तो इस तरीके का problem आप असानी से fix कर सकते हो है इस command को यूज़ करके ठीक है जो मैंने बता है ठीक है तो I think मुझे लगता है कि आपको पता होगा अगर आप Linux यूज़ कर रहे हो तो Linux में इस तरह के इसे के dependencies problem जो है वो आते रहता है ठीक है अब इस देखो क्या होता है कि Linux में प्रत इक डिफेरेंट डिफेरेंट जो package होता है उसके दिफेरेंट डिफेरेंट डिपेंडेंट्रेंडनेल से होता है अब सब के जिए lifelong अशग करता है किसे के और अब हम इंस्टॉल करते हैं जो मैं इंस्टॉल कर रहा था सुड़ एपीटी इंस्टॉल मेल इंस्टॉल्स ठीक है या जो भी पैकेश का नाम है आपको 14 MB का है तो मैं इसको यस करता हूं और इस तरीके से आज देख सकते हैं जो हमारा प्रॉब्लम में प्रॉब्लम आ रहा था यह पीटी इंस्टॉल का वह प्रॉब्लम फिक्स हो चुका है आप आसानी से कर सकते हो ठीक है तो यह हमारा पैकेश है तो पैकेश को नॉर्मल है या इसको आप कर सकते हो ठीक है आपको भी पैकेश इंस्टॉल कर रहे होगा तो इस करिके से आपका install हो जागा बहुत ही आसानी से इस weडियो में हम ने स्रिखा कि आप इस problem को जो common problem है इसको कैसे solve कर सकते हैं ठीक है और की क्यों create होता है किसके वज़गी होता है कैसे cheque कर सकते हैं चीज देखा ठीक है ये बेसिक से हो नग्हारा 1955 इंस्टॉल हो रहा है ठीक है तो गल्त हो चुका है और इसको देख लेते हैं अगर आपको지는 इंस्टॉल करना है तो मैं बस एक जांपल देखे आपको दिखाया ठीक है तो चलो मैं इसको मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू सो मच और आधा नाइस टे बावाई